Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube चैनल Government Job Genuine Notification So, आज का वीडियो उन सभी students के लिए, candidates के लिए बहुत ही important है जिनका math weak है जिनको math से डर लगता है और उनको लगता है कि कोई ऐसी सरकारी नौकरी या government job मिल जाए जिसमें हमसे math न पूछा जाए, math का exam हमको न देना पड़े तो एक ऐसी ही government job के बारे में हम बात करेंगे पैसे बहुत से अगर हम देखें, maximum जो रहेंगी वहाँ पर आपसे math पूछा जाता है लेकिन फिर भी कुछ पोस्ट या कुछ job ऐसी होती है, जिनका examination जो होता है उसमें math नहीं पूछा जाता है, अलग-अलग subjects पूछा जाते हैं, सभी जगह आपने देखा ही होगा तो math यहाँ पर नहीं पूछा जाता है, तो वो students या candidate जो कि math बीक है, और math के विना कोई ऐसी सरकारी नौकरी सर्च कर रहे हैं, जिसमें math का exam ही नहीं हो and आप 12th के base पर अगर सर्च करें, minimum qualification आपकी 12th होनी चाहिए, फिर अगर आप 12th के बाद आपने graduation भी किया है तो अभी आप इस job यह वेकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, so आप सभी के लिए, male, female, सभी के लिए यह job रहेगी and office work आपका इसमें रहता है, तो west opportunity अगर आप math के बिना कोई job सर्च कर रहे हैं and अगर हम 2024 की बात करें, तो 2024 में इसी मन्त में इस post पर vacancies रिलीज होने बाली है जुलाई 2024 में vacancy आने वाली है, तो इसके लिए आप तैयार हो जाएए, अगर आप math के बिना, बिना math के अगर आप कोई government job या सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं तो तैयार रहे है and चैनल को सब्सक्राइब करके वाल इकन के all option को प्रेस करके रखेगा, जैसे ही notification रिलीज होगा, full information के साथ आपको वीडियो अप्लोड किया जाएगा तो चलिए, जान लेते हैं इस सरकारी नौकरी के बारे में, कौन सी है ये सरकारी नौकरी जिसमें आपको math का exam नहीं देना होता है पहले तो आप यही जान लेजिए कि ये जो सरकारी नौकरी या government job है ये central government job है, central level की ये job है और इसमें आपकी जो posting होती है वो all India level पर central government की जो departments है, ministries है, उनमें आपकी post रहती है, job रहती है and office work आपको इसमें करना होता है, ओके, तो है नवेस्ट opportunity, तो चलिए इस post का नाम है, जिसके हम बात कर रहे हैं, ये है stenographer, SSE stenographer, ये आपने नाम सुना होगा, SSE के दौरा अलग-लग notifications release होते हैं, उसी में से SSE stenographer की vacancies भी release की जाती है इसमें SSE की दौरा जो stenographer की vacancy आती है, ये दो तरह के आती है, stenographer grade C and stenographer grade D grade C की जो post होती है, ये group B के अंतरगत होती है, grade D की जो post होती है, stenographer की, ये grade C के अंतरगत होती है तो ऐससी स्टेनोग्राफर जो पोस्ट है, जो विकैंसी है, यह जॉब है, सेंट्रल डेपार्टमेंट्स में पोस्ट रहती है आपकी, इसका जो सेलेक्शन प्रोसीजर है, इसमें आपका रिटन एग्जामनेशन होता है, इसके बाद आपका इसकल टेस्ट होता है, क्योंकि आप सभी जानते है, इसमें इसकल टेस्ट लिया जाता है, तो अगर अभी इसका नोटिफिकेशन नहीं आया है, अगर चाहें तो अभी स्कल टेस्ट आप सीख सकते हैं, इसमें स्टेनोग्राफी का टेस्ट होता है, तो स्टेनोग्राफी आप सीख सकते हैं, तो स्टेनोग तो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें आपका कम्पीटर वेस्ट एग्जामनेशन होता है, जिसमें आपके तीन सब्जेक्ट्स रहते हैं, एक तो है जर्नल इंटालिजेंस और रीजनिंग, जर्नल अवैरनेस और इंग्लिस लैंग्विज और कम्रेंशन, यह तीन सब्जेक्ट्स वेताई हैं, जिन से एक पशिए जाते हैं, जन्टेशन से और इंटालिजेंस और इंटालीजेंस और रीजनेस, एक फिफ्टी फिफ्टी गॉशन्स रहते हैं, इंग्लिस लैंग्विज यह से आपके 100 कशिए हैं, 100 marks की, लो टो टोल 200 questions, 200 marks, 2 और टो आर्स क और यही हमारा जो यह वीडियो है, इसमें में पॉइंट यही था, कि हमें कैसी सरकारी नोकरी देखेंगे, उन कैंडिडेट्स के लिए जिनका मैथ बीक है, तो अगर आपका मैथ बीक है, तो आप इस एक्जाम को दे सकते हैं, लेकिन आप यहां पर स्टैनोग्राफी सीख ल उसके बाद होता है, तो अभी आपके पास टाइम है, शॉर्ट हैंड आप सीख लिजेए, तो फुल इंफोर्मिशन के साथ बैसे मैं एप लोड किया है, लेकिन आगे आपको एक वीडियो दूँगी जिसमें आपको यहां सेलिग्सेशन पोसीजर के साथ, के लिए vacancies आती हैं, ओके सुवासा करती हूँ, आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो, जिनका math week है, उनके लिए वीडियो अगर पसंद आया है, तो वीडियो को like and share जरू कीजेगा, thank you.